हेलो दोस्तों, आज हम इतिहास के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न करने वाले हैं। तो प्रश्न एक है, किस मंदिर में शिखर का सबसे पहला उदाहरण मिलता है? वो है देवगढ़ का दशावतार मंदिर में। उसके बाद प्रश्न दो है, बौद्ध धर्म की किस संगीति में बौद्ध धर्म दो भाग हीनयान तथा महायान में विभाजित हो गया था? वो है चौथी संगीति में। प्रश्न तीन है, पाल वंश के किस शासक ने प्रसिद्ध विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना करवाई? वह है धर्मपाल। गुप्त वंश का कौन सा शासक देवराज तथा देवगुप्त के नाम से भी जाना जाता था? वो है चंद्रगुप्त द्वितीय। प्रश्न, उसके बाद प्रश्न क्या है, लोधी वंश के किस शासक ने भूमि के लिए एक प्रमाणिक पैमाना जिसे गज ए सिकंदरी का प्रचलन करवाया था? वो है सिकंदर शाह लोधी। उसके बाद प्रश्न, सल्तनत काल में सदका क्या था? सल्तनत काल में सदका क्या था? उत्तर है इसका एक एक प्रकार का धार्मिक कर था, एक प्रकार का धार्मिक कर। प्रश्न, सम्राट अकबर ने जैन धर्म के जैनाचार्य हरिविजय सूरी को क्या उपाधि प्रदान की थी? वो है जगत गुरु की उपाधि। प्रश्न, उस्ताद मंसूर तथा अबुल हसन किस मुगल शासक के श्रेष्ठ कलाकारी में से एक थे? वो है जहांगीर। प्रश्न, होलकर ने अंग्रेज से मदसौल की संधि कब की थी? मदसौल की संधि कब की थी? जनवरी 1818 में। मदसौल की संधि कब की थी? जनवरी 1818 में। मदसौल की संधि कब की थी? जनवरी 1818 में। प्रश्न, Periplus of the Erythraean Sea, Periplus of the Erythraean Sea में अरिकमेडु बंदरगाह को किस नाम से संबोधित किया गया? वो है पेडोक नाम से, पेडोक नाम से। अलाउद्दीन द्वारा निर्मित अलाई दरवाजा किस मस्जिद का प्रवेश द्वार है? वो है कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद का, कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद का। अलाउद्दीन द्वारा निर्मित अलाई दरवाजा किस मस्जिद का प्रवेश द्वार है? उत्तर है कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद का। प्रश्न, अकबर के अल्प आयु होने के कारण 1556 से 1560 तक मुगल सम्राट के शासन की जिम्मेदारी किसके हाथों में थी? यह बैरम खां के हाथों में। अकबर के अल्प आयु होने के कारण 1556 से 60 तक मुगल साम्राज्य के शासन की जिम्मेदारी बैरम खां के हाथों में थी। अंतिम मुगल शासक कौन था? ये थे बहादुर शाह जफर।
उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, बौद्ध धर्म ग्रहण करने वाली पहली महिला कौन थी? वो है गौतमी। बौद्ध धर्म ग्रहण करने वाली पहली महिला कौन थी? गौतमी। श्रीमद् भागवत गीता किस धर्म का प्रधान ग्रंथ है? यह है भागवत धर्म का। श्रीमद् भागवत किस धर्म का प्रधान ग्रंथ है? भागवत धर्म का। प्रश्न, किस सातवाहक नरेश ने गाथा सप्तदशी नामक महत्वपूर्ण कृति की रचना की? वो है हाल ने। किस सातवाहक नरेश ने गाथा सप्तदशी नामक महत्वपूर्ण कृति की रचना की? वो की थी हाल ने। नेक्स्ट प्रश्न, किस राष्ट्रकूट शासक ने एलोरा के पर्वतों को कटवाकर प्रसिद्ध कैलाशनाथ मंदिर का निर्माण कराया? यह करवाया था कृष्ण प्रथम ने। चोल शासक किस धर्म के अनुयायी थे? ये थे शैव धर्म के। नेक्स्ट प्रश्न, किस युद्ध को जीतने के पश्चात शेरशाह ने दिल्ली में अफगान सत्ता की स्थापना की? यह है चौसा का युद्ध। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न है, आलमगीर टीला जो उन्नीस सौ अट्ठावन में पता लगाया था कहाँ स्थित है? उत्तर प्रदेश के मेरठ में। आलमगीर टीला कहाँ है? उत्तर प्रदेश के मेरठ में। और इसका पता कब लगाया था? उन्नीस सौ अट्ठावन में। ऐहोल अभिलेख किस शासक से संबंधित है? यह है पुलकेशिन द्वितीय से। पुलकेशिन द्वितीय से संबंधित हैं। तोलकप्पियम, तोलकप्पियम किस युग की महान कृति है? तोलकप्पियम किस युग की महान कृति है? संगम युग की। तोलकप्पियम किस युग की महान कृति है? यह है संगम युग की। तोलकप्पियम किस युद्ध की महान तोलकप्पियम किस युग की महान कृति है? संगम युग की। इलाहाबाद स्तंभ लेख का रचना हरिसेन ने किया था। इलाहाबाद स्तंभ लेख का रचनाकार था हरिसेन। नेक्स्ट प्रश्न, किस मुगल शासक को सहो बेखबर के नाम से जाना जाता है? यह बहादुर शाह प्रथम को। किस मुगल शासक को साहो बेखबर के नाम से जाना जाता है? बहादुर शाह प्रथम को। नेक्स्ट प्रश्न, अंतिम मुगल बादशाह बहादुर शाह द्वितीय की मृत्यु कहाँ हुई थी? यह हुई थी रंगून में। अंतिम मुगल बादशाह बहादुर शाह द्वितीय की मृत्यु कहाँ हुई थी? रंगून में। फोर्ट विलियम कहाँ स्थित है? ये कलकत्ता में स्थित है। फोर्ट विलियम कलकत्ता में स्थित है। रणजीत सिंह और British East India Company, Ranjit Singh और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच 1809 ईस्वी में कौन सी संधि हस्ताक्षरित हुई थी? यह है अमृतसर की संधि। रणजीत सिंह और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच 1809 में हुई थी। ये सन को जरूर आप याद कर लेना, 1809 में हुई थी रणजीत सिंह और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच में अमृतसर की संधि। सिंध विजय का श्रेय किस ब्रिटिश अधिकारी को है? यह है चार्ल्स नेपियर को। सिंध विजय का श्रेय किस ब्रिटिश अधिकारी को है? यह है चार्ल्स नेपियर को।
अब नेक्स्ट प्रश्न है, वैदिक राजाओं द्वारा अपनी प्रजा से वसूल किया जाने वाला कर उपहार का क्या नाम था? वो था बलि। वैदिक राजा द्वारा अपनी प्रजा से वसूल किया जाने वाला कर उपहार का क्या नाम था? वो था बलि। संगम युग का ग्रंथ मणि के मणिमेकले, संगम युग का ग्रंथ मणिमेकले किस धर्म की श्रेष्ठता प्रतिपादित करता है? ये करता है बौद्ध धर्म की। भगवान बुद्ध के जीवन की किस घटना को महाभिनिष्क्रमण कहा जाता है? बताइए, भगवान बुद्ध के जीवन की किस घटना को महाभिनिष्क्रमण कहा जाता है? ये कहा जाता है गृह त्याग को। किस स्रोत किस स्रोत के अनुसार अशोक ने अपनी वृद्धावस्था में राज सिंहासन का अपने पुत्र संप्रति के पक्ष में परित्याग किया था? यह दिव्या दिव्यांगदान दिव्यांगदान से। किस स्रोत के अनुसार अशोक ने अपनी वृद्धावस्था में राज सिंहासन का अपने पुत्र संप्रति के पक्ष में परित्याग किया था? यह दिव्यांगदान से। प्रश्न है चालीसा, चालीस अमीरों का समूह का जड़ मूल से किसने विनाश किया? ये किया था बलबन ने। चालीसा चालीसा क्या है? चालीस अमीरों का समूह का जड़ से, जड़ मूल से किसने विनाश किया? ये किया था बलबन ने। हैदराबाद नगर का संस्थापक कौन था? मोहम्मद अली कुतुब शाह। हैदराबाद नगर का संस्थापक कौन था? मोहम्मद अली कुतुब शाह। हैदराबाद नगर का संस्थापक मोहम्मद अली कुतुब शाह था। चांद बीबी का विवाह किस राज्य के किस सुल्तान के साथ हुआ था? उत्तर है इसका बीजापुर के अली आदिल शाह से। बीजापुर के अली आदिल शाह से। बीजापुर के अली आदिल शाह से हुआ। चांद बीबी का विवाह किस राज्य के किस सुल्तान के साथ हुआ था? बीजापुर के अली आदिल शाह से। सुप्रसिद्ध कृति तबकात ए अकबरी की रचना किसने की? ये की थी ख्वाजा निजामुद्दीन अहमद ने। किसने की थी? ख्वाजा निजामुद्दीन अहमद ने की थी। सामवेद को गाने वाले विशेषज्ञ का क्या कहते हैं? उदाता। सामवेद को गाने वाले विशेषज्ञ को क्या कहते हैं? उदाता कहते हैं। सामवेद को गाने वाले विशेषज्ञ को उदा उद्राता कहते हैं। जैन साहित्य को किस नाम से जाना जाता है? आगम। जैन साहित्य को आगम नाम से जाना जाता है। अधिकांश विद्वानों के अनुसार सिंधु घाटी सभ्यता निर्माता थे द्रविड़। अधिकांश निर्माताओं के अनुसार सिंधु घाटी सभ्यता के निर्माता कौन थे? वो थे द्रविड़। वो थे द्रविड़। संगम काल में राजा के जन्मदिन को क्या कहा जाता है? पेरुनल। संगम काल में राजा के जन्मदिन को कहा जाता है पेरुनल। याज्ञ याज्ञवल्क्य याज्ञवल्क्य स्मृति टीका किसने लिखा? विज्ञानेश्वर ने।
याज्ञवल्क्य स्मृति टीका किसने लिखा? विज्ञानेश्वर ने। कश्मीर का अकबर किसे कहा जाता है? जैनुल आबादीन को। जैनुल आबादीन को क्या कहा जाता है? कश्मीर का अकबर कहा जाता है। जैनुल आबादीन को कश्मीर का अकबर कहा जाता है। बाबर की आत्मकथा तुजुक बाबरी तुर्की भाषा में लिखी गई है। कश्मीर का अकबर जैनुल आबादीन को कहा जाता है। और बाबर की आत्मकथा क्या नाम है? तुर, तुर्की। बाबर की आत्मकथा तुजुक बाबरी इसका नाम है और ये तुर्की भाषा में लिखी गई है। नेक्स्ट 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 प्रश्न क्या है? ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल और बिहार की दीवानी किस मुगल सम्राट ने प्रदान की थी? ये की थी शाह आलम द्वितीय ने। ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल और बिहार की दीवान किस मुगल बादशाह ने प्रदान की थी? शाह आलम द्वितीय ने। ऋग्वेद में दस्य शब्द किसके लिए आया है? यह आया अनार्यों के लिए। ऋग्वेद में दस्य शब्द अनार्यों के लिए आया है। संगम युग साहित्य किस शैली में लिखा गया है? काव्य शैली में। संगम युगीन साहित्य किस शैली में लिखा गया है? ये लिखा गया है काव्य शैली में। गौतम बुद्ध के जन्म के समय पाटलिपुत्र का सम्राट कौन था? बिंबिसार। गौतम बुद्ध के जन्म के समय पाटलिपुत्र का सम्राट बिंबिसार था। चंदावर का युद्ध किस किस के बीच हुआ था? मोहम्मद गोरी और जयचंद के बीच। चंदावर का युद्ध मोहम्मद गोरी और जयचंद के बीच हुआ था। परमार वंश की राजधानी धारानगरी। परमार वंश की राजधानी धारानगरी। महा महाबलीपुरम स्थित सात रथ मंदिरों का निर्माण किसने कराया था? ये कराया था नरसिंह वर्मन ने। महाबलीपुरम में स्थित सात रथ मंदिरों का निर्माण नरसिंह वर्मन ने कराया था। उसके बाद तहकीक ए हिंद ग्रंथ की रचना किसने की थी? ये की थी अल बरूनी ने। तहकीक ए हिंद ग्रंथ की रचना किसने की थी? अल बरूनी ने। दीवान ए कोही की स्थापना किस सुल्तान ने की थी? मोहम्मद तुगलक ने। दीवान ए कोही की स्थापना किस सुल्तान ने की थी? मोहम्मद तुगलक ने। जफरनामा के नाम से इतिहास में क्या विख्यात हुआ? औरंगजेब को लिखा गया गुरु गोविंद सिंह का पत्र। जफरना जफरनामा के नाम से इतिहास में क्या विख्यात हुआ? औरंगजेब को लिखा गया गुरु गोविंद सिंह का पत्र। आर्यों के पूर्व की ओर प्रसार का अभिज्ञान कराने वाली ग्रंथि विज्ञानेश्वर तथा विदेह माधव की कथा का उल्लेख किस ग्रंथ में सर्वप्रथम हुआ? यह शतपथ ब्राह्मण। शतपथ ब्राह्मण।